lt grade teacher recruitment यानी Uttar Pradesh lt grade teacher जो भर्ती लोक सेवा आयोग द्वारा हो रहा है, उसमें सामान्य अध्ययन का एक पोर्शन आएगा जिसमें तीस क्वेश्चन होंगे। तो उसमें पहला पोर्शन है भारतीय इतिहास एंड भारतीय rashtriya aandonlan। तो हम इसमें भारतीय इतिहास भी कराएँगे। भारतीय rashtriya aandonlan से भारत का स्वतंत्रता संग्राम स्टार्ट कर रहे हैं। भारत का स्वतंत्रता संग्राम की, भारत का स्वतंत्रता संग्राम ये हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसके वीडियो नंबर फर्स्ट, भारत का स्वतंत्रता संग्राम वीडियो नंबर फर्स्ट, इसके बारे में डिटेल में बताना चाह रहे हैं, मतलब जो एग्ज़ाम में आए। भारत राष्ट्र का rashtriya aandonlan यानी भारतीय rashtriya aandonlan जो है तीन चरणों में हुआ है। भारतीय rashtriya aandonlan के तीन चरण थे। पहला चरण था उदारवादी युग। पहला चरण उदारवादी युग जो है अठारह सौ पचासी से लेकर 1905 तक रहा। अठारह सौ पचासी से लेकर 1905 पहला चरण उदारवादी युग। दूसरा है उग्रवादी युग। उग्रवादी युग है 1906 से लेकर 1918 तक। नंबर टू उग्रवादी युग उन्नीस सौ छः से लेकर 1918 तक। तीसरा है गांधीवादी युग। गांधीवादी युग रहा है 1919 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक। पहला है उदारवादी युग। उदारवादी युग यानी का भारतीय rashtriya aandonlan का प्रथम चरण उदारवादी युग अठारह सौ पचासी से लेकर 1905 के बीच चला है। इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता यानी कि इसके प्रमुख नेतृत्व करने वाले जो लोग थे यानी कि वह थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले, महादेव रानाडे, मदन मोहन मालवीय आदि। फिर से नाम बता दे रहे हैं। उदारवादी युग के प्रमुख नेता थे यानी कि उसका नेतृत्व उदारवादी युग में प्रमुख नेतृत्व करता थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले एंड महादेव रानाडे, मदन मोहन मालवीय आदि। दूसरा है उदारवादी क्रांति में नहीं वरन कृत्रिम क्रमिक सुधारों में विश्वास रखते थे। उदारवादी जो उदारवादी क्रांति के लोग थे वे क्रमिक सुधारों में विश्वास रखते थे, क्रम रूप से एक एक करके सुधार हो उनमें विश्वास रखते थे। लाला लाजपत राय ने उदारवादी नेतृत्व को अवसरवादी आंदोलन की संज्ञा दी। यानी लाला लाजपत राय ने कहा था कि उदारवादी जो नेतृत्व है वह एक अवसरवादी आंदोलन है। उदारवादी नेता दादा भाई नौरोजी को grand old man of India कहा जाता था। उदारवादी नेता दादा भाई नौरोजी को great old man of India कहा जाता था। ये क्वेश्चन बन सकता है, great old man of India किसे कहते हैं? दादा भाई नौरोजी को। धन के निष्कासन का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रस्तुत किया गया। ये क्वेश्चन बहुत आता है। धन के निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया था या किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? धन के निष्कासन का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रस्तुत किया गया। नंबर टू, आगे अगला पॉइंट है, उदारवादियों के प्रयास से ही अठारह सौ बयानवे में में एक्ट पारित किया गया था। अठारह सौ बयानवे ईस्वी में एक एक्ट पारित हुआ था। उदारवादियों के प्रयास से अठारह सौ बयानवे में एक एक्ट पारित हुआ था, या इसको कहते हैं अठारह सौ बयानवे ईस्वी का एक्ट। दूसरे थे उग्रवादी यानी कि क्रांतिकारी नेता। उग्रवादी युग स्टार्ट हुआ था 1906 से लेकर 1918 तक। उग्रवादी या क्रांतिकारी के प्रमुख नेता थे लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल एवं अरविंद घोष। फिर से बताते हैं, उग्रवादी या क्रांतिकारी के क्रांतिकारी युग के प्रमुख नेता लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल एवं अरविंद सिंह, अरविंद घोष थे। तिलक का एक वाक्य था, तिलक ने कहा था, बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूँगा। यह क्वेश्चन आता रहता है, किसने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर ही रहूँगा। आंसर आएगा तिलक यानी बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें भारत में क्रांतिकारी गतिविधियों की शुरुआत अठारह सौ सत्तानवे में महाराष्ट्र से मानी जाती है। ये क्वेश्चन आता रहता है कि क्रांतिकारी गतिविधियों की शुरुआत भारत में कब हुई? अठारह सौ सत्तानवे में। कहाँ हुई? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिलक द्वारा अठारह सौ तिरानवे में गणपति त्यौहार तथा अठारह सौ पचानवे में शिवाजी उत्सव की घोषणा की गई। यानी कि जो महाराष्ट्र में गणपति उत्सव होता है, गण गणपति उत्सव हुआ करता है, तो बाल गंगाधर तिलक द्वारा अठारह सौ तिरानवे में गणपति त्यौहार और अठारह सौ पचानवे में शिव शिवाजी उत्सव की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट है वी डी सावरकर द्वारा। वी डी सावरकर द्वारा 1904 में नासिक में स्थापित मित्र मेला नामक संस्था को ही अभिनव भारत समाज, अभिनव भारत समाज के नाम से प्रसिद्धि दिलाई। यानी कि क्वेश्चन आएगा अभिनव भारत समाज के संस्थापक कौन थे? वी डी सावरकर। कब हुआ इसकी स्थापना? 1904 में। कहाँ हुई? नासिक में। तो एक लाइन हमने दी, वी डी सावरकर द्वारा 1904 में नासिक में स्थापित मित्र मेला नामक संस्था को अभिनव भारत समाज की संज्ञा दी गई। तो इससे तीन चार क्वेश्चन बनते हैं। अभिनव भारत समाज की स्थापना किसने की? वी डी सावरकर ने। कब हुई? 1904 में। कहाँ हुई? नासिक में। इसका प्राचीन नाम क्या था? यानी पहले इसको क्या, किस नाम से बोलते हैं? मित्र मेला, मित्र मेला संस्था, यानी मित्र मेला संस्था को ही अभिनव भारत समाज कहा गया। नेक्स्ट 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन में भारत स्वशासन समिति का गठन किया। 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन में भारत स्वशासन समिति का गठन किया, जिसे प्राय इंडिया हाउस की संज्ञा दी गई। क्वेश्चन कहते हैं इंडिया हाउस की संज्ञा, इंडिया हाउस क्या था? इंडिया हाउस के संस्थापक श्यामजी कृष्ण वर्मा। कब हुई इसकी स्थापना? 1905 में। कहाँ हुई? लंदन में। ठीक है। और इसके जो सदस्य थे, यानी कि इंडिया हाउस के सदस्य B D Savarkar, Lala Hardayal and Madan Lal Dhingra.
इसके सदस्य थे किसके? इंडिया हाउस के सदस्य B D Savarkar, Lala Hardayal and Madan Lal Dhingra थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पॉइंट है 1909 में मदन लाल ढींगरा ने कर्नल वाइली, कर्नल वाइली को गोली मारकर हत्या कर दी थी। कर्नल कर्जन वाइली, सॉरी, 1909 में मदन लाल ढींगरा ने कर्नल कर्जन वाइली की गोली मारकर हत्या कर दी थी। नेक्स्ट पॉइंट है 19 जुलाई 1905 में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की और इसके परिणाम स्वरूप 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। इस पॉइंट से फिर से हम बता रहे हैं 19 जुलाई 1905 को लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की। इसके परिणाम स्वरूप 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। अब इसे देखिए कितने क्वेश्चन बनेंगे। बंगाल विभाजन की घोषणा किसने की? लॉर्ड कर्जन ने। कब की गई? 19 जुलाई 1905 में। कहाँ की गई? कलकत्ता में। ठीक है, लॉर्ड कर्जन ने। और इसके विरोध में क्या हुआ? कौन से आंदोलन की घोषणा हुई? स्वदेशी आंदोलन की। स्वदेशी आंदोलन की घोषणा कहाँ हुई? कलकत्ता में। कब हुई? 7 अगस्त 1905 को। और कहाँ पे हुई? टाउन हॉल में, कलकत्ता के टाउन हॉल में। ठीक है, तो एक लाइन बड़ी सी हम बनाते हैं, ये हमारे पीसीएस के नोट्स से हैं और उसी से एक लाइन में हम कई क्वेश्चन छुपे होते हैं। छोटे कंपटीशन में, वनडे एग्जाम में एक ही लाइन में कई कई क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा प्रभावी हो गई। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा प्रभावी हो गई, यानी कि बंगाल विभाजन कब लागू हुआ? 16 अक्टूबर 1905 को। क्वेश्चन आ सकता है बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो 16 अक्टूबर 1905 को। उसकी घोषणा कब हुई थी? बंगाल विभाजन की घोषणा, ये अलग अलग पॉइंट है। घोषणा हुई थी 19 जुलाई 1905 को। एंड बंगाल विभाजन प्रभावी कब हुआ था? 16 अक्टूबर 1905 को। 16 अक्टूबर 1905 को पूरे दिन, इस दिन पूरे बंगाल में राखी दिवस के रूप में मनाया गया, यानी कि लोगों ने एक दूसरे को राखी बांधी, इसे राखी दिवस के रूप में मनाया गया एवं ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध प्रथम सुनियोजित जन आंदोलन प्रारंभ किया गया, यानी ब्रिटिश सरकार के खिलाफ एक पहला सुनियोजित जन आंदोलन था। स्वदेशी आंदोलन के दौरान विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले कृष्ण कुमार मित्र ने अपने पत्र संजीवनी में दिया था। यानी स्वदेशी आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों, विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले कृष्ण कुमार मित्र ने अपने पत्र संजीवनी में दिया था। इसे क्वेश्चन आ सकता है, स्वदेशी आंदोलन में यानी विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कब हुआ है स्वदेशी आंदोलन में? इसका सुझाव सबसे पहले किसने दिया था? कृष्ण कुमार मित्र ने। किस पत्र में दिया था? संजीवनी में। तो दो तीन क्वेश्चन इस पे भी बन सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, स्वदेशी आंदोलन को पंजाब में लाला हरदयाल एवं अजीत सिंह ने मजबूती दी और दिल्ली में हैदर खान ने।
नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है, अजीत सिंह ने लाहौर में भारत माता नामक अखबार निकाला था। अजीत सिंह ने लाहौर ने लाहौर में भारत माता नामक अखबार चलाया। लाला लाजपत राय एवं अजीत सिंह को मांडले जेल में भेज दिया गया था, यानी कि उनको पकड़कर मांडले जेल में भेजा गया था। नेक्स्ट है, स्वदेशी आंदोलन के दौरान शांति निकेतन की तर्ज पर बंगाल नेशनल कॉलेज की स्थापना की गई, जिसके प्रथम आचार्य अरविंद घोष थे। स्वदेशी आंदोलन के दौरान शांति निकेतन की तर्ज पर बंगाल नेशनल कॉलेज की स्थापना हुई, जिसके पहले आचार्य अरविंद घोष थे। पंद्रह अगस्त 1906 को राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई। पंद्रह अगस्त 1906 को भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई। नेक्स्ट है, स्वदेशी आंदोलन के अवसर पर रविंद्रनाथ ठाकुर ने आमार सोनार बांग्ला नामक गीत लिखा। स्वदेशी आंदोलन के अवसर पर रविंद्रनाथ ठाकुर ने या रविंद्रनाथ टैगोर ने आमार सोनार बांग्ला नामक गीत लिखा। एक गीत है आमार सोनार बांग्ला, जो वर्तमान में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है। जो बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है वो है आमार सोनार बांग्ला, यानी कि वो इस समय बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है। सन उन्नीस सौ छः में आगा खां और सन 1906 में आगा खां और सलीम उल्ला खां ने ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना की। क्वेश्चन आता है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1906 में। किसने की? आगा खां ने। आगा खां मेन होता, मेन आता है ऑप्शन, परंतु दूसरा ये भी है आगा खां और सलीम उल्ला खां ने। कहाँ की गई स्थापना? ढाका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष अध्यक्ष कौन था? मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष बकार उल उल मुल्क, बकार उल मुल्क को बनाया गया, जबकि इसके संस्थापक एवं संस्थापक अध्यक्ष सलीमुल्लाह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1906 में पहली बार दादा भाई नौरोजी ने स्वराज शब्द का उल्लेख किया था। कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन की 1906 में पहली बार दादा भाई नौरोजी ने स्वराज शब्द का उल्लेख किया था। एक क्वेश्चन आ जाता है कि स्वराज शब्द का उल्लेख सबसे पहले कब हुआ, किसने किया? दादा भाई नौरोजी ने। कब हुआ? 1906 में। कहाँ हुआ? कलकत्ता अधिवेशन में, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में। स्वदेशी आंदोलन के चलाने के लिए उग्रवाद एवं उदारवाद में मतभेद बढ़ते गए तथा 1907 को सूरत के कांग्रेस का विभाजन हो गया। स्वदेशी आंदोलन के चलाने के लिए उग्रवाद तथा उदारवाद में मतभेद बढ़ते गए। 1907 को कांग्रेस सूरत के कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो गया, यानी 1907 को सूरत में कांग्रेस का विभाजन हो गया था। बिपिन चंद्रपाल ने बंगाल में युवाओं का नेतृत्व किया और उन्हें बंगाल में तिलक का सेनापति माना जाता था। बिपिन चंद्रपाल ने बंगाल में युवाओं का नेतृत्व किया, उन्हें बंगाल में तिलक का सेनापति माना जाता था।
नेक्स्ट है भाई परमानंद, सोहन सिंह भाकना तथा हरनाम सिंह ने लाला हरदयाल के साथ मिलकर 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की। इसके प्रथम अध्यक्ष सोहन सिंह भाकना को बनाया गया। अब क्वेश्चन आता है कि गदर पार्टी की संस्थापक, गदर पार्टी के संस्थापक थे लाला हरदयाल, परंतु उसके प्रथम अध्यक्ष थे सोहन सिंह भाकना। भाई परमानंद, सोहन सिंह भाकना तथा हरनाम सिंह ने लाला हरदयाल के साथ मिलकर 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की। इसके प्रथम अध्यक्ष सोहन सिंह सोहन सिंह भाकना को बनाया गया था, जबकि गदर पार्टी के संस्थापक लाला हरदयाल थे। 1913 में प्रकाशित गदर पत्रिका का प्रकाशन हिंदी, गुरुमुखी, अंग्रेजी, गुजराती तथा उर्दू में होता था। 1913 में प्रकाशित गदर पत्रिका का प्रकाशन हिंदी, गुरुमुखी, अंग्रेजी, गुजराती और उर्दू में होता था। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 में कांग्रेस लीग समझौता हुआ। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 में कांग्रेस लीग समझौता हुआ। नेक्स्ट है तिलक एवं बेसेंट द्वारा अप्रैल एवं सितंबर 1916 में होम रूल लीग की स्थापना की गई। नेक्स्ट है बाल गंगाधर तिलक द्वारा 28 अप्रैल 1916 को बेलगाम पूना, बेलगाम यानी पूना में है, में होम रूल लीग की स्थापना की गई। बाल गंगाधर तिलक द्वारा 28 अप्रैल 1916 को बेलगाम पूना में होम रूल लीग की स्थापना की गई। क्वेश्चन आ सकता है होम रूल लीग की स्थापना किसने की? बाल गंगाधर तिलक ने। कहा कि बेलगाम पूना में कब की? 28 अप्रैल 1916 को। नेक्स्ट तिलक ने मराठा एवं केसरी पत्र द्वारा इसका प्रचार प्रचार किया, यानी होम रूल लीग का जो प्रचार एवं प्रसार हुआ था मराठा एवं केसरी पत्र द्वारा किया गया था। तिलक को इंडियन अनरेस्ट के लेखक चिरोल वेलेंटाइन ने अशांति का जनक कहा, यानी कि इंडियन अनरेस्ट के लेखक हैं चिरोल वेलेंटाइन। और इन्होंने तिलक को तिलक को क्या कहा था? अशांति का जनक। अशांति का जनक कहा जाता है तिलक, बाल गंगाधर तिलक को। और वेलेंटाइन सॉरी इंडियन अनरेस्ट जो एक पुस्तक है उसके लेखक कौन थे? चिरोल वेलेंटाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 20 अगस्त 1917 को होम रूल लीग के लीग को समाप्त करने की घोषणा की गई, यानी 20 अगस्त 1917 को होम रूल लीग को समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में बैसाखी के दिन हत्याकांड हुआ। ये क्वेश्चन बहुत आता है, जलियांवाला बाग का हत्याकांड कब हुआ? 13 अप्रैल 1919 को। कहाँ हुआ? अमृतसर में। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में वैशाली के दिन हत्याकांड हुआ। इसमें 379 लोग मारे गए, 1200 घायल हुए, 1200 घायल हुए।
और ब्रिगेडियर जनरल आर डायर ने, किसने करवाया था? Brigadier brigadier general R Dyer ने गोली चलवा दी थी। यानी तेरह अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में बैसाखी के दिन ब्रिगेडियर जनरल आर डायर ने गोली चलवा दी थी, जिसमें 379 लोग मर गए, मारे गए और बारह लोग घायल हुए। आ, ये क्यों हुआ था? डॉक्टर सत्यपाल एवं डॉक्टर डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, डॉक्टर सत्यपाल तथा डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में लोगों ने यहाँ पर यानी जलियांवाला, अमृतसर के जलियांवाला बाग में एक आम सभा बुलाई थी। इस हत्याकांड के विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। इस हत्याकांड के विरोध में, यानी जलियांवाला हत्याकांड के विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। नेक्स्ट है, इस हत्याकांड की जांच के लिए सरकार को 19 अक्टूबर 1919 को लॉर्ड हर्टन की, लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया, जिसमें तीन भारतीय सदस्य थे। जिन जलियांवाला हत्या, जलियांवाला हत्याकांड जलियांवाला बाग हत्याकांड जांच के लिए सरकार ने 19 अक्टूबर 1919 को लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया, जिसमें तीन भारतीय सदस्य थे, जो थे चिमनलाल सीतलवाड़, पहला भारतीय चिमनलाल सीतलवाड़, दूसरा है शाहजादा सुल्तान अहमद, शाहजादा सुल्तान अहमद, तीसरा था जगत नारायण सहित कुल मिला के कुल आठ सदस्य थे और जिसमें तीन भारतीय थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस द्वारा मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया, जिसके सदस्य थे मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सी आर दास एवं तैयबजीन तथा जयकर। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस द्वारा मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया, जिसके सदस्य Motilal Nehru, Mahatma Gandhi, C R Das and Tyabji एवं जयकर थे। अब इसके बाद आता है गांधीवादी युग। गांधीवादी युग नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट कर देंगे, काफ़ी ये ज़्यादा बड़ी हो जाएगी फिर।